हेलो किड्स, आज हम वीडियो के जरिए animals को पहचानेंगे और उनके नाम क्या है सीखेंगे। बंदर बहुत ही बुद्धिमान प्राणी है। ये चार पैरों वाला जानवर है जिसके चार पैर, दो आंखें, दो कान और एक लंबी पूंछ होती है। बंदर केले खाना पसंद करते हैं। भालू कुत्तों और रैकून से संबंधित बड़े शक्तिशाली स्तनधारी हैं। सबसे बड़े भालू दुनिया के सबसे बड़े जानवर हैं जो जमीन पर रहते हैं और मांस खाते हैं। भालू की कई प्रजातियां या प्रकार हैं। ऊंट एक बड़ा जानवर है जिसकी गर्दन लंबी होती है और उसकी पीठ पर एक या दो कुबड़ होते हैं। ये जानवर भूरे रंग के कई रंगों में आते हैं। बिल्ली बहुत ही प्यारा जानवर है। बिल्लियों को हमारे घरों में पालतू जानवर के रूप में भी रखा जा सकता है। गाय बड़े स्तनधारी होते हैं जिन्हें अक्सर मांस, दूध और खाल के लिए पशुधन के रूप में इस्तेमाल किया जाता है जो चमड़े के लिए उपयोग किया जाता है। हाथी पृथ्वी पर सबसे बड़े भूमि स्तनधारी हैं और स्पष्ट रूप से विशाल शरीर, बड़े कान और लंबी सूंड हैं। खरगोश छोटे, प्यारे स्तनपायी होते हैं जिनकी विशेषता उनके बड़े फ्लॉपी कान और बड़े पिछले पैर होते हैं जो चारों ओर घूमने के लिए उपयोग किए जाते हैं। जिराफ सबसे लंबा जीवित जानवर है। जिराफ का शरीर छोटा होता है, लेकिन उनके पैर और गर्दन बहुत लंबी होती है। घोड़ा एक स्तनपायी है जिसे लोगों ने हजारों सालों से महत्व दिया है। पुराने जमाने में लोग एक जगह से दूसरी जगह जाने और भारी सामान खींचने के लिए आमतौर पर घोड़ों का इस्तेमाल करते थे। लोग अभी भी खेल और मनोरंजन में घोड़ों का उपयोग करते हैं। घोड़े का वैज्ञानिक नाम एक्वस कैबलस है। कंगारू ऐसे जानवर हैं जो अपने पिछले पैरों पर फुदक कर दुर्घटना उदर हो जाते हैं। ये जानवर अपने बच्चों को दांव में लेकर चलते हैं। चूहे कृंतक होते हैं, जिसका अर्थ है कि वे छोटे प्यारे जीव होते हैं जिनके चबाने के लिए तेज दांत होते हैं। वे निशाचर हैं, जिसका अर्थ है कि वे रात में सक्रिय होते हैं जब वे सांप और बाज जैसे शिकारियों से बच सकते हैं। विशाल पांडा का एक भारी शरीर और एक गोल सिर होता है। इसका फर कंधों और उनका वजन लगभग 220 पाउंड 100 किलोग्राम होता है। सुअर हैं मोटे बैरल के आकार के स्तनधारी जो अपनी बड़ी भूख के लिए जाने जाते हैं। कुछ प्रकार के सुअर जंगली होते हैं, जबकि अन्य घरेलू होते हैं, मनुष्यों द्वारा पाले जाते हैं। बाघ एक प्रकार की बड़ी बिल्ली है जो एशिया और दक्षिणी रूस में पाई जाती है। प्रत्येक ज़ेबरा की विशिष्ट धारियों का अपना अनूठा पैटर्न होता है, ठीक उसी तरह जैसे मनुष्य के पास उंगलियों के निशान का अपना अनूठा पैटर्न होता है।
Thanks for watching. Please like, share and subscribe to my channel and press the bell icon. You will get latest video notification.